दोस्तों, इस लेसन में मैं आप लोगों को Adobe Illustrator में जिस बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ से इंट्रोड्यूस करवाने वाला हूँ वो है मास्किंग। दोस्तों, मास्किंग एक ऐसी टेक्निक है जो हम Illustrator और Photoshop दोनों ही सॉफ्टवेयर में इस्तेमाल करते हैं। आगे चल के Photoshop में भी मास्किंग हम डिफरेंट पर्पसेस के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे। अच्छा, मास्क बेसिकली होता क्या है? दोस्तों, मास्क का मतलब है नकाब, यानी कि मास्क की मदद से हम क्या करते हैं, हम किसी भी चीज़ को हाइड कर सकते हैं और उसको रिवील कर सकते हैं। तो यही काम हम Illustrator के अंदर मास्क की मदद से करेंगे। Illustrator में दो तीन किस्म के मास्क जो हैं वो आम तौर पे हम यूज़ करते हैं और इन्हीं तीनों टाइप्स को मैं अभी आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। तो चलें चलते हैं Illustrator की तरफ और Illustrator में आज एक्सप्लोर करते हैं मास्क। जी तो दोस्तों, ये तीन किस्म का मास्क इस वक्त आप लोगों के सामने यहाँ पे स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है। मैंने ये आप देख सकते हैं आपके लिए एक फ़ाइल बना के रखी हुई है पहले से, और इसमें आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है जी यहाँ पे ड्रॉ इन साइड, और इसके अलावा क्लिपिंग मास्क और जनाब अली ओपेसिटी मास्क। ये तीन टाइप्स हैं मास्क की जिनको हम Illustrator के अंदर अभी हम एक्सप्लोर करने वाले हैं और ये देखने वाले हैं कि ये हम किस तरह से अप्लाई करेंगे। और आपके सामने रिजल्ट जो है वो पहले से मैंने आपको दिखा दिया मौजूद है कि इसकी वजह से कितने इंटरेस्टिंग हम जो है वो इफ़ेक्ट्स क्रिएट कर सकते हैं। तो चलें मैं ज़रा आप लोगों को मास्किंग जो है ये बताने लगा हूँ। मैं अभी फ़िलहाल इस सारी ऑब्जेक्ट्स को और इन चीज़ों को साइड पे करता हूँ। अच्छा, सबसे पहले अब मैं आप लोगों को जो चीज़ बताने वाला हूँ वो है जी ड्रॉ इन साइड। दोस्तों, ड्रॉ इन साइड बहुत ही आसान सी चीज़ है। इससे पहले यहाँ पे मेरा जो कलर स्वैच है ये मैं ज़रा एक बार चेक कर लूँ। यहाँ पे हाँ जी मेरे स्वैचेस जो हैं वो दे आर फाइन. अच्छा ठीक है जी। अच्छा दोस्तों, अब मैं आप लोगों को सबसे पहले ड्रॉ इन साइड के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, मैं सबसे पहले क्या करता हूँ कि मैं यहाँ पे एक स्क्वायर ले लेता हूँ। ये एक मैंने स्क्वायर ले लिया, इसको मैं कोई भी ब्लू कलर दे देता हूँ अपनी मर्ज़ी से कोई भी। अच्छा, अब बेसिकली यहाँ पे आए, हमारे पास यहाँ पे नीचे ये जो हमारी टूल बार है इसके बिल्कुल नीचे यहाँ पे तीन डिफरेंट ऑप्शंस हैं। सबसे पहली ऑप्शन है जो कि हम आम तौर पे इस्तेमाल करते हैं, ये है जी ड्रॉ नॉर्मल। दोस्तों, ड्रॉ नॉर्मल जो है ये हम सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। इसका मतलब ये है कि मैं कोई भी शेप जो है वो डिफरेंट शेप्स यहाँ पे।
बिल्कुल नॉर्मल तरीके से जो है वो बना सकता हूँ। ठीक है, ये देखें मैंने एक स्क्वायर लिया था, उसके बाद मैंने एक सर्कल ले लिया। अच्छा, इसके बाद यहाँ पे हमारे पास एक और ऑप्शन है ड्रॉ बिहाइंड। दोस्तों ये ड्रॉ बिहाइंड क्या करता है, मैं इस सर्कल को यहाँ से डिलीट करके दोबारा ड्रॉ करने लगा हूँ। याद रखिए अब मैं ड्रॉ बिहाइंड वाले मोड में हूँ। अब मैं यहाँ पे आके इस सर्कल को ड्रॉ करता हूँ तो ये देखें बाय डिफ़ॉल्ट मेरा ये जो दूसरा ऑब्जेक्ट है ये मेरे पहले ऑब्जेक्ट के नीचे बिहाइंड, जिस तरह के मेरा मोड बता रहा है ड्रॉ बिहाइंड, इसके बिहाइंड जाके ड्रॉ हुआ है। ठीक है, तो यानी कि यहाँ पे ये जो मोड्स हैं इनकी मदद से हम ये देख सकते हैं कि हम जो है नॉर्मल मोड में ड्रॉ कर रहे हैं या हम जनाब अली बिहाइंड ड्रॉ कर रहे हैं। तीसरी एक और हमारे पास यहाँ पे एक ऑप्शन मौजूद है जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है और वो बेसिकली अभी इस वक्त मैं आपको एक्सप्लोर करवाना चाह रहा हूँ। मैंने इसको थोड़ा सा जूम कर लिया है। अच्छा, ये जो तीसरी ऑब्जेक्ट, तीसरी जो ऑप्शन है ये तभी ऑन होगी जब यहाँ पे आप ऑब्जेक्ट को क्लिक करेंगे। जैसे ही मैं इसको यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाती है जी ड्रॉ इनसाइड। दोस्तों ये है वो मास्किंग की पहली टाइप जो मैं आपको यहाँ पे बताना चाह रहा हूँ। ये आप देखें जैसे ही मैंने ड्रॉ इनसाइड किया यहाँ पे एक बॉर्डर सा बना आ गया है और अब मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ से सर्कल लेके यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ। अच्छा, इस सर्कल को मैं अपनी मर्ज़ी से कलर दे देता हूँ, रेड कलर मैंने दे दिया। आप लोगों ने गौर किया कि जो सर्कल मैंने ड्रॉ किया वो मैंने ड्रॉ तो पूरा एक बाहर अंदर किया है इस शेप के, लेकिन वो आया सिर्फ और सिर्फ इस शेप के अंदर है। ठीक है जी, सिर्फ इसके इनसाइड आ रहा है, वो इसके बाहर हमें दिखाई नहीं दे रहा, हालांकि बाहर भी जा रहा है। ये देखें अगर मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूँ तो ये सर्कल की जो शेप है वो बाहर भी मौजूद है, लेकिन इस वक्त दिखाई सिर्फ अंदर आएगी क्योंकि हम यहाँ पे ड्रॉ इनसाइड के मोड में काम कर रहे हैं। और ये हमारे पास है जनाब अली हमारी एक पहली और सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग सी जो एक टाइप है मास्क की। तो ये देखा आपने ड्रॉ इनसाइड की मदद से हम किस तरह से मास्क लगा के किसी भी एक शेप के अंदर बाकी जो शेप्स हैं वो ड्रॉ कर सकते हैं और वो उस शेप से बाहर नहीं जाएंगे। अब मैं वापस आता हूँ जी फ़िलहाल अपने नॉर्मल मोड के ऊपर, नॉर्मल ड्राइंग वाले पे। अच्छा, अब इसके बाद दूसरी जो एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताना चाह रहा हूँ, दूसरा एक काइंड है जो टाइप है यहाँ पे मास्किंग की, वो है क्लिप मास्क। क्लिप मास्क दोस्तों बेसिकली ये करता है कि ये एक ऑब्जेक्ट को दूसरे ऑब्जेक्ट में क्लिप कर देता है, यानी उसके अंदर जो है वो उसको आ, कैद कर देता है, ये आप समझ सकते हैं, ठीक है, इस तरह से। अच्छा, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि मैं यहाँ पे जनाब अली एक।
ये एक मैंने बॉक्स लिया, एक और ये मैं एक बॉक्स टाइप ले रहा हूँ और इसका मैं कलर चेंज कर रहा हूँ। यहाँ से आके मैंने इसका कलर चेंज कर लिया। अच्छा, मैं क्लिप मास्क किस किस तरह लगा सकता हूँ, दो तरीके मैं आपको बताने लगा हूँ क्लिप मास्क लगाने के। एक तो आप इन दोनों ऑब्जेक्ट्स को मैंने सेलेक्ट किया, राइट क्लिक करके यहाँ पे ऑप्शन है मेक क्लिपिंग मास्क। ये देखें जैसे ही मैंने क्लिप मास्क लगाया है तो गौर करें ये मेरी ऑब्जेक्ट ऊपर पड़ा हुआ है और ये मेरा ऑब्जेक्ट नीचे पड़ा हुआ है। दोनों को मैंने सेलेक्ट किया, राइट क्लिक किया, मेक क्लिपिंग मास्क किया। जो मेरा ऊपर वाला ऑब्जेक्ट था वो जहाँ जहाँ पे ओवरलैप कर रहा था नीचे वाले ऑब्जेक्ट के साथ, वहाँ पे उसके अंदर नीचे वाला जो ऑब्जेक्ट है वो जाहिर हो गया है, ठीक है। इसका मतलब है कि आपने जिस चीज़ को क्लिप करना है, मास्क करना है, वो ऊपर होगी और जिस चीज़ के अंदर क्लिप करना है वो नीचे होगी। अच्छा जी, ये किसी और तरीके से भी हम करके देखते हैं यही वाली चीज़। मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ कि मैं यहाँ पे जनाब अली, यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए ये बना के रखे हुए हैं। मैं एक ऑब्जेक्ट लेता हूँ कोई सा, ये मैं एक पॉलीगॉन टूल ले रहा हूँ। पॉलीगॉन टूल की मदद से एक ऑब्जेक्ट मैंने लिया। अब मैं क्या करता हूँ, ब्रश की मदद से यहाँ पे मैं कुछ शेप जो है वो एक ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है जी। और इसको मैं फ़िलहाल यहाँ पे स्ट्रोक दे देता हूँ इसको वाइट, ये देखें। अच्छा, अब मैं करूँगा क्या दोस्तों, बल्कि इसको मैं स्ट्रोक जो है वो इसका मैं थोड़ा सा चेंज करता हूँ। मैं इसका स्ट्रोक जो है वो ले आता हूँ जनाब अली ब्लैक में फ़िलहाल, ठीक है जी। अच्छा, अब मैं करूँगा क्या, मैंने बेसिकली इसको इसके ऊपर रखा और नीचे आपको पता है वो मेरी एक शेप है, दोनों को मैंने राइट क्लिक किया और यहाँ पे मैंने क्लिप कर दिया। तो ये आप देखें कि दोनों ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे के अंदर क्लिप हो गए हैं। लेकिन अब ये जिसके अंदर मैंने इसको क्लिप करना है, मास्क करना है, इसको मैं ऊपर निकालता हूँ। ये बहुत इंटरेस्टिंग जो है वो फील मुझे आएगी। यहाँ पे ये देखें, राइट क्लिक करके मेक क्लिपिंग मास्क, ये देखें वो जो मेरा पॉलीगॉन था उसके अंदर अंदर मेरा जो ब्रश था वो जो मैंने अप्लाई किया था वो आ गया। तो दैट मीन्स कि हमने क्या करना है कि शेप को ऊपर रखना है और जिस चीज़ को क्लिप करना है उसको हमने नीचे रखना है, ठीक है। और इस तरह से हमारा दोनों तरह से वैसे तो हम कर सकते हैं, क्लिप तो दोनों तरह से ही हो जाएगा, लेकिन इस तरह से हमारा जो रिजल्ट है वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग हमें अचीव हो सकता है। अच्छा जी, इसके बाद अब मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ कुछ भी। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ जी समर। ये देखें, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, इसको मैं ले आता हूँ जी इम्पैक्ट फ़ॉन्ट में, क्योंकि वो थोड़ा सा ज़रा हैवी फ़ॉन्ट होता है। ये देखें, मैंने इम्पैक्ट में लिख लिया समर। अब मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे मेरे पास एक इमेज पड़ा हुआ है बहुत ही इंटरेस्टिंग सा, इसको मैं यहाँ पे ड्रैग करता हूँ। ये काफ़ी बड़ा इमेज है, इसको मैं थोड़ा छोटा करूँगा और छोटा करके मैं यहाँ से इसको एम्बेड कर लूँगा। चलें।
अच्छा जी, ये देखें समर का ही, समर से कुछ मिलता जुलता ही हमारे पास इमेज भी मौजूद है, ठीक है। और लेकिन अब हमने करना क्या है, हमने करना ये है कि हमने ये जो समर लिखा हुआ है इसको हमने ऊपर लेके आना है, इसको हम ऊपर रखते हैं और जो इमेज है उसको हम नीचे रखते हैं। ये देखें, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर रहा हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, दोनों को सिलेक्ट किया, राइट क्लिक करके मेक क्लिपिंग मास्क। तो ये देखें जो हमारा इमेज था समर वाला वो मेरे टेक्स्ट के अंदर क्लिप हो गया और ये कितना खूबसूरत इफेक्ट जो है वो यहाँ पे हमारे पास बन गया और ये कितना इंटरेस्टिंग जो क्लिप मास्क की मदद से हमने एक इफेक्ट जो है वो क्रिएट कर लिया। अच्छा, इसी तरह से अगर आप इसी इमेज के ऊपर एक शेप ले लें और उस शेप को भी आप इसी तरह से जिस तरह से टेक्स्ट को क्लिप किया है तो इसी तरह से उस शेप को भी हम जो है वो यहाँ पे क्लिप कर सकते हैं। तो ये था हमारा दोस्तों क्लिपिंग मास्क। अच्छा, अब तीसरा हमारे पास है जी ट्रांसपेरेंसी की मदद से ओपेसिटी मास्क। ये भी मैं आपको यहाँ पे बताता चलूँ। इसके लिए मैं यह करता हूँ, सिंपल सा काम करूँगा। यहाँ पे मैं एक किसी भी कलर का जो है वो मैं ब्लू कलर चूज़ कर लेता हूँ। ये एक मैंने बॉक्स ले लिया, इसी बॉक्स को मैं रिपीट करता हूँ और इसको मैं जनाब अली इसी के ऊपर रख रहा हूँ। अच्छा, इस अब जो ऊपर मैंने जो बॉक्स रखा है इस बॉक्स को मैं यहाँ से आके लगा लेता हूँ जी ग्रेडियंट। ग्रेडियंट का मैं लीनियर ऑप्शन के अंदर हूँ और मैंने एंगल जो है ये रख लिया 60। अब दोस्तों होगा क्या कि जब मैं क्लिप करूँगा, क्लिप मास्क लगाऊंगा तो ये जो ब्लैक वाला एरिया है ये हाईलाइट्स में चला जाएगा और ये वाला जो एरिया यहाँ पे डार्क्स आ जाएंगे। आप नोट कीजिएगा। अब मैं इसको मास्क किस तरह से करूँगा, सॉरी इसको मैंने क्लिप मास्क नहीं करना, इसको मैंने ओपेसिटी मास्क लगाना है। तो वो मेरे पास यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी की ये ऑप्शन मौजूद है। इसके अंदर जाके यहाँ पे देखें, मैं इसको क्लिक करूँगा मेक मास्क और ये देखें हमारा जो है वो मास्क यहाँ पे अप्लाई हो गया। ठीक है जी, तो ये हमारा है जी ओपेसिटी मास्क। दोस्तों Illustrator में इस लेसन में आप लोगों ने मास्किंग की तीन डिफरेंट टाइप्स जो हैं वो एक्सप्लोर की, जिनमें से सबसे ज़्यादा मैंने फोकस जो है वो क्लिप मास्क के ऊपर रखा है, क्योंकि Illustrator में क्लिपिंग मास्क या क्लिप मास्क हम बहुत ज़्यादा रैंडमली यूज़ करते हैं और ये बहुत इंटरेस्टिंग हमारे लिए जो है वो इफेक्ट्स क्रिएट करता है। अच्छा, इसी तरह से जो ट्रांसपेरेंसी वाला ओपेसिटी मास्क मैंने आपको यहाँ पे इतना ज़्यादा नहीं बताया, क्योंकि इसी मास्क की फॉर्म को हम फोटोशॉप में आगे चल के बहुत डिटेल में लेयर मास्क के नाम से स्टडी करेंगे और ये वाली चीज़ वहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे तरीके से एक्सप्लोर हो जाएगी। तो अब आप लोगों ने इस मास्क की टेक्निक को स्टडी करना है और एक्सप्लोर करना है। इंशाअल्लाह ताला Illustrator के साथ नेक्स्ट लेसन में आप लोगों से मुलाकात होगी।